ओम समसनेश रायनमा आईए शवड करते हैं सनिवाल शनी देव ब्रत कथा जिसके इस रवन से शनी देव प्रसंद होते हैं न्याय के देवता हैं और विगडे काम भी बन जाते हैं एक बार की बात है नव ग्रह शूर्य चंद्रमंगल बुद्रहस पती शुकर सनी राहु केतु में बहस हो गई कि कौन बड़ा है आपस में लड़ने लगे फिर नेड़ हुआ कि चलो इंदर के पास चले देवताओं के राजा हैं राजा बिक्रमा दित्स के पास सभी गए और अपनी समस्या को सुनाया राजा बिक्रमा दित सोचें लगे क्या करूं नव सिंगासन बनवाकर और उसी क्रम में जिसका जो धातू था उस पर बैठा दिया अब लोहा सबसे पीछे था उस पर सनी देव को बैठना पड़ा शनी देव इससे छोटे सावित हुए लेकिन सनी देव वास्तों में छोटे तो थे नहीं उनका आशन पीछे था और फिर वो नाराज हो गए राजा से बोले जानते नहीं हो एक राजी में सूर्य एक महिना, चंद्रमा सवा दो महिना, मंगल देड महिना, ब्रहसपत तेरा महिना, बुद्ध, सुक्रेक एक महिना विच्रण करते हैं लेकिन में ढ़ाई से साड़े साथ साल तक रहता हूँ, बड़े बड़े काविनास करता हूँ भगवान राम को भी जंगल जाना पड़ा, शनीदेव करोधित होकर राजा कोई सतरह बोले, इतना कहकर शनीदेव वहां से चले गए, समय बीता गया, और फिर साड़े साती राजा परा गई, तक सनीदेव घोडों का सोधागर बनकर उस राज में आये, बहुत अच्छे न मसल के घोड़े को राजा की सवारी हेतु दे दिया, राजा विक्रमादित जैसे उस घोड़े पर बैठे वह सरपड़ बनकी और भागने लगा, जंगल के अंदर पहुचकर भागायब हो गया, वोखा प्यासा इस्थिती में राजा जंगल में फटकते रहे, अचानक उन्ह खुश हो कर अपने साथ घर ले गया, सेठ के घर में खूटी पर हार तका हुआ था, जिसको खूटी निगल रही थी, थोड़े ही देर में हार गायब हो गया, सेठ वापस आया, तो हार गायब था, और विका ने चुड़ाया है, ये सेठ ने कहा, सेठ ने विका को कोतवाल स पकड़वा दिया, और दंड सुरूप राजा से उसे चोर समझ कर हाथ पेरुन का कटवा दिया, अपंग बना दिया, अब तभी वहां से एक तेली उधर से जा रहा था, विका पर बड़ी दया आई, गाड़ी में बठा कर किर ले गया, और बैल को हाकने का कि तुम बस यही कहते रहो, बैल को हाकने के लिए और मुह से बोलते रहो, कुछ समय पसाद राजा की सनी तसा समाप्त हो गई, वर्शाकार आने पर विका मलहार गाने लगे, एक नगर की राजकुमारी बनभावनी ने मलहार सुनकर मन ही मन प्रड़ कर लिया, जो भी सरा को गा रहा है, वो उसी से ही विवाह करेगी, उन्होंने दासियों को खोशने के लिए भीजा, परंतु वापसा कर सभी ने बताया कि वो तो एक अपंगादमी है, राजकुमारी यह जानकर भी नहीं मानी और अगले ही दिन अनसन पर बैठ गई, जब लाग समझाने पर राजकुमारी नहीं मा राजा से शमा मांगते भी हाथ जोड़ कर कहा कि हे शनी देव, जसा दुख मुझे दिया है, ऐसा किसी को मत देना, शनी देव इस बिंति को मान गए और मेरे कहा, मेरे ब्रत कथा को जो भी तुमारे सुनेगा कहेगा, उसके सभी कस्ट दूर हो जाएंगे, जो नित्मेरा ध जिहान करेगा, चीटियों को आटा डालेगा, उनकी कामनाय पूर्ण होगी, शनी देव ने राजा को हाग पैर भी वापस दिये, दूसरे दिन सुबह राश कुमारी की याँख खोली तो आश्यर चकित हो गई, बीका ने मन भावनी को बताया कि वह उज्जयन का राजा वि दोस्त नहीं, सेट ने निवेदन करते हुए कहा मुझे शांती तभी मिलेगी जब आप मेरे घर सेलकर भोज करेंगे, सेट ने कई प्रकार के बिंजनों से राजा का सतकार किया, और जब भोजन कर रहे थे तभी खूती हार निगल गई थी उसे उगल दिया, सेट ने फिर नुरानियों मनभावनी कमणी को लेकर उजन नगरी लोटाए, और जब देखा लोगोंने तो सारे नगर में दीप माला और खुशी मनाई गई, राजा ने भोश्रा करते भी ये कहा कि शनी देव वास्तों में छोटे नहीं, सर्वोबरी हैं, और शनी देव का मंदिर बनाय नेमित कथा होने लगी, सभी शनी देवता की पूजा करने लगे, और इससे सभी के जीवन में खुशिया भी आने लगी, और जिनके जीवन में साढ़े साती चल ही हो, उन्हें शनी वार के दिन पीपल के पेड़ की परिक्रमा जरूर करनी चाहिए, इससे सनी देवता इस रूप से भूजन कराना चाहिए, इससे बहुत ही शुब और मंगल होता है, शनी देवता प्रशन होते हैं, शनी देवता जिस पर प्रशन हो, उसकी सभी कामनाय पूर्ण हो जाती हैं, और उसके विगड़े काम भी सुधर जाते हैं, तो शनी वार को आप जरूर इस सनी जनी देव के ब्रत की कथा का शमण करें, इस सनी देवता प्रशन होंगे, सरसों के तेल का दीपक भी आप चला सकते हैं, और अगर आप सरसों के तेल का दीपक जलाएंगे, तो फिर आपके जीवन में शनी का जो कूप्रभाव है, वो अच्छा होगा और समाप्त हो इससे आपके जीवन में जो नकारात्मक्ता बन रही है वो खतम होगी और शनिवार को कुछ ऐसे कार हैं जिन्हें करना भी नहीं चाहिए सनिवार के दिन लोहा का दान तो बहुत अच्छा माना जाता है परंतु लोहा खरीदना नहीं चाहिए दान करने के लिए पहले से ही लोहा खरीदना चाहिए शनिवार को शराब पीना वैसे कभी नहीं अच्छा होता परंतु विशेश रुप से सनिवार को ना माने नहीं तो आपके जीवन में अच्छे भले जीवन में तूफान आएगा इस दिन यानि सनिवार के दिन इसान दिस सनिवार के दिन बिदा नहीं करना चाहिए सनिवार के दिन तेल लकडी कोईला नमक लोहा यह जो है खरीदना नहीं चाहिए इनका दान करना उत्तमाना जाता है शनिवार के दिन नाखून या बाल नहीं काटना चाहिए इस दिन नमक तेल चमड़ा कालातिन काले जूते यह सब बिल्कुल नहीं खरीदना चाहिए नमक खरीदने से कर्ज बढ़ता है कागज, कलम, जाड़ु खरीदना भी नहीं चाहिए सनिवार को दूध और दही का सेवन अगर आपके जीवने साधी साथी चल लएए तो ना खाएं पिएं, अगर पीना हो तो गुड़िया हल्दी जरूर मिला दे इस दिन बैगन आमकाचार लाल मिर्च भी नहीं खाना चाहिए जूट बूले से भी नुकसान होता है इस दिन गरीब, अपंगे या मजबूर महिला का अगर आप अपमान करते हैं तो आपके जीवन में भी पत्तियों का धीर लग जाएगा इसलिए इनका अपमान भी ना करें और आईए जान लेते हैं सनी देव के बारा नाम जिनसे आपका होगा कल्याण ओम संग सनेश्यराय नमा शनिदेव के ये बारा नाम जीवन में मंगल ही मंगल करते हैं कोणस्थ, पिंगल, वब्रु, कृष्ण, रवुद्रान्तक यम, सौरी, सनैश्चर्म बंद, पिपलाश्रे ये है शनिदेव के बारा नाम अपने जीवन में सुख संपन्नता पाने के लिए अगर आप चाहते हैं धन बृद्धी हो, सुख बृद्धी हो और बाधित कार आपके जीवन में पूरे हो तो आप शनिवार के दिन पीपल के पेंड के नीचे ये अनुष्ठान जरूर करें हनवान चालीशा का पाठ पीपल की परिक्रमा करते हुए करें पहले जल चढ़ाएं, काले तील चढ़ा दें और उसमें साथी साथ दीपक जला दें सरसों के तील का हनवान जी की उपासना करने से कितने भी सनी विपरित हो वो अनकूल हो जाते हैं क्योंकि जो रावर था रावर ने सारे देवी दिवताओं को बंदी बना लिया था तब हनवान जी जब लंका पूरी में गए थे, त आरे देवी दिवताओं को तो सुचला देश चुड़ाया था शनिदेव आपको आपके कर्मों का शुब फल प्रदान करते हैं तो उनकी अनुकूलता होगी तो शुब कर्म आपके शुब रूप में आएंगे आप सभी को एक अच्छी लगी हो जानकारी अच्छी लगी हो तो फिर वीडियो को लाइक करिए दोस्तों को शेर करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए जै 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 शलिदेव ओम शम सनईश्यराय नमा नील आंजन समा भाशम रभी पुत्रम यमागर जम छाया मारतंडसं भूत तम नमामी सनईश्यराब